खारघर के शिव इलेक्ट्रॉनिक के लुटेरे गिरफ्तार, क्राइम ब्रांच ने जब्त किए 45 लाख के मोबाइल और लैपटॉप। Navi Mumbai police की क्राइम ब्रांच ने 30 अगस्त की रात शटर काटकर खारघर के शिव electronics शोरूम से 50 लाख के मोबाइल, लैपटॉप और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण चुराने वाले गिरोह के 3 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है. क्राइम ब्रांच ने धारावी से गिरफ्तार इन आरोपियों से 45 लाख रुपयों के चोरी गए सामान भी बरामद कर लिए हैं. नवनियुक्त पुलिस आयुक्त विपिन कुमार सिंह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि आरोपियों में शफीक उल्ला उर्फ सोनी अतिकुल्ला, अयान उर्फ बिट्टू रफी अहमद शेख एवं मास्टरमाइंड इमरान मोहम्मद उर्फ इम्मू बिंदु अंसारी शामिल हैं. सभी पेशेवर अपराधी हैं जो वारदात से पहले कार चुराते हैं और चोरी लूट के बाद कार से फरार हो जाते हैं.
30 अगस्त को खारघर पुलिस स्टेशन के हद में एक बड़ी घरफोड़ी की घटना हुई थी और वहाँ पे जो आईपीसी 380 और 457 के अंदर उन्होंने गुना दाखिल किया था। 171 क्राइम नंबर था 2020 का और उसमें करीब ये 50 लाख के आसपास का जो शॉप से मोबाइल और लैपटॉप और ये सब जो मुद्देमाल मिला है सब वहाँ पे चोरी हुआ था। और ये जो आरोपी इसमें थे बहुत ही शातिर हैं, वो डीवीआर वगैरह भी सब निकाल के ले गए थे, कोई भी निशान उनको छोड़ना नहीं था वहाँ पे। फिर भी हमारे जो स्थानिक पुलिस ने पहले इन्वेस्टिगेशन किया, बाद में हमारे क्राइम ब्रांच के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने इसमें मेहनत करके इंफॉर्मेशन निकाल के और अपने हिसाब से इन्होंने कार्रवाई की और इसमें 3 आरोपी को इन्होंने गिरफ्तार किया। उसमें जो मेन है सबसे नंबर 1 पे शफीकुल्ला उर्फ सोनू अतीकुल्ला, जिसको माटुंगा से गिरफ्तार किया गया है। दूसरा जो अयान उर्फ निसार अंसारी, बिट्टू रफ़ी अहमद शेख, जिसको धारावी से गिरफ्तार किया गया। तीसरा है इमरान मोहम्मद उर्फ बिंदु अंसारी, जिसको नाला सोपारा से गिरफ्तार किया गया। इनको गिरफ्तार करके इन्होंने इन्वेस्टिगेशन में उनसे पता लगा हमको कि इन्होंने करीब करीब ये जो 45 लाख का जो डिफरेंट मोबाइल है, लैपटॉप है, ये सब चीज़ें हैं, ये सब वो वहाँ से उन्होंने चोरी की थी। उन्होंने सारा माल हस्तगत किया हमारे लोगों ने वहाँ पे जहाँ छुपाया था इन्होंने। और इसमें ये क्राइम करने के लिए उन्होंने टैक्सी का यूज़ किया था। वो टैक्सी जो है वो उन्होंने कुर्ला से चुराया था। उसका भी चोरी का गुनाह ऑलरेडी वहाँ पे 14 अगस्त को दाखिल है। 14 अगस्त 2020 को इसी साल का वहाँ कुर्ला में एक टैक्सी चोरी का भी केस दाखिल है। तो वो टैक्सी यूज़ करते थे और इन्होंने इनके ऊपर पहले भी उसमें जो नंबर 1 आरोपी है पहले 7 गुना है दाखिल है, नंबर 3 पे 17 गुना दाखिल है, नंबर 2 पे भी 2 गुना दाखिल है। तो इन्होंने सब ये और भी ऑफेंस गुनाह कर सकते हैं और पहले जो किया हुआ है और भी हम पूरी कोशिश करेंगे इसमें कि ये और भी कोई गुनाह के बारे में पता चले, मुद्देमाल के बारे में पता चले और इन्होंने जो ये कहाँ बेचा होगा, कोई रिसीवर है, इन्होंने जो चोरी करने के बाद में उसको भी हम अभी इन्वेस्टिगेशन में ढूंढेंगे, ढूंढ निकालेंगे। और ये बड़ा चैलेंजिंग था हमारे लिए कि ये जो जब ये चोरी करते थे तो सीसीटीवी डीवीआर वगैरह निकाल के कर लेते थे वहाँ पे, और जो शोरूम का जो गेट वेट था वो कटर वटर से कट करके करते थे। तो उससे ये बड़ा ही मतलब शातिर लोग हैं और कोई भी निशान इनको नहीं छोड़ना था कि कहीं से इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को कोई निशान नहीं मिलना चाहिए, कोई एविडेंस नहीं मिलना चाहिए। फिर भी हमारे लोगों ने किया तो बहुत ही चैलेंजिंग काम था और अच्छा काम किया। इसके लिए हम इनका सारा अपने टीम का अभिनंदन करते हैं। ACP Chauhan, PI Kolatkar, इनकी सारी टीम, हमारे डीसीपी मेंगड़े साहब भी उसमें ध्यान दिए और ऐसे ही अच्छा काम करते रहें, हमारी टीम अच्छे काम करते रहे, इसी में कामना करता हूँ।
बता दें कि पकड़े गए आरोपियों में से इमरान पर मुंबई थाने में 17 केस दर्ज हैं, वहीं शफीक उल्ला पर 7 केस और अयान पर 2 आपराधिक मामले दर्ज हैं। आरोपियों से बरामद टैक्सी के कुर्ला से चोरी होने का खुलासा हुआ है। मुंबई से मोबाइल लूटकर ये हरियाणा, यूपी और मध्य प्रदेश में ट्रक ड्राइवरों एवं एजेंटों के जरिए आधे दाम पर बेच देते थे. क्राइम ब्रांच के ऑफिसर एनबी कोलटकर की टीम ने 4 सितंबर को इन्हें गिरफ्तार किया था. कोर्ट ने सभी आरोपियों को 11 सितंबर तक पुलिस कस्टडी दी है. फिलहाल मामले की जांच क्राइम अफसर ज्ञानेश्वर भेदोड़कर कर रहे हैं. Bureau report, TV1 India.
Latest update और खबरों के लिए tv1 india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।